हाई माई नेम इस मोहमद मुबश्यर पीपल कॉल मी मोबी और जो मैं अब नजम आपके सामने पेश करने वाला हूँ वो एक बेटे के जजबात है अपने बाप के लिए और मैं आप से दरखास्त करता हूँ कि आप मेरे लफजों पे जाएं ना के मेरे अंदाज बयां पे मेर इसमें कुछ वर्ड्स हैं जिनका मैं आपको पहले मतलब बता देना चाहता हूँ जैसे के एक वर्ड है फजर फजर मतलब वो वक्त जब सूरज उगने वाला है एक वर्ड है बेलोस बेलोस मतलब अनकंडिशनल सो जब यह मतलब I'll recite this poem तो you'll get to know about these words और poem जो है जो नजम है म नंगें से शरीर पर नया कपड़ा पहनाता था इदवीत की समझना थी पर फिर भी मेरे साथ मनाता था घर में खाने के वांदे थे पर FD में पैसा जूड़ रहा था और उसके खुद के सपने अदूरे थे पर मेरे लिए बुन रहा था यह बात तब की थी जब दुन्या मे मेरे लिए सोई हुई थी वक्त कटा साल बढ़ा पर तपी सब अंचान था मैं फिर भी उसकी जान था बिस्तर को घीला करना हो या पिर रातों को रोना एक बाप ही था जिससे छीना मैंने उसका सोना था सुबा फजर तक गोदों में खिलाता जूलों में हिलाता फिर दिन में कमाता शाम में चला आता कभी खुद से परेशा कभी दुनिया का सताया था एक बाप ही था जिसने मुझे रोते हुए ऐसाया था अलवाजों से तो गुनगा था मैं पर वो मेरे इशारे समझ रहा था मैं खुद इस बात से हैरा हूँ आज कि कल वो मुझे किस तरहा पढ़ रहा था अबबा तो छोड़ो यार अभी आ भी निकलना था पर वो मेरी हर फरमाईशों को पूरा कर रहा था और मैं भी उसके लाड़ प्यार में अब ढ़लने लगा था घर से वो निकलना जाये अब उसके कदमों पे नजरे रखने लगा था और मुद्दे तो हाजार थे बाजार में उसके पास पर कब ढ़ल जाएगा सूरज उसको इसका इंतिजार था और मैं भी दर्वाजे की चौकट को ताकता रहता था जब होती थी दस तक तो वाकर से जाकता रहता था देख कि उसकी शकल में दूर से चिलाता था जो भी इशारे मुझे आते थे उससे अपने करीब बुलाता था वो भी छोड़ चाल की सब कुछ मुझे सीने से लगाता था कभी हवा में उचालता था, कभी कर्तब दिखाता था मेरी एक मुसकान के लिए कभी हाती कभी घोड़ा बन जाता था और सो सकू, रात बर सकून के साथ इसलिए पूरी रात एक करवट में गुजारता था पर वो बच्पन शायद अब सो चुका था और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था चाहे वो फिर खुद बिना पंके के सोना हो या मुझे हवा में सुलाना या फिर ईद का वो खुद पुराना कपड़ा पहनना हो और मुझे नया पहनाना या तपते हुए बुखार में वो ठंडे माते पे रखी हुए पट्टिया हो या मेरी हर जिप के आगे जुग जाना वो बच्पन था वो गुजर गया वो रिष्टा था वो सुकुण गया और मैं उस खुर्बानी के बोच को उठा नहीं पाया इसलिए वो शेहर में कहीं दूर छोड़ाया नया शेहर था नया शेहर की हवा मुझे बेचड़ने लगी थी अपने बाप की हर नसीहत मुझे एक बच्पना लगने लगी थी काम जो मिल गया था पैसा जो आने लगा था क्या जरूरत है बाप को ये सोच मुझ में पढने लगी थी और उधर मेरा बाप वेचैन था मेरी याद में कि कुछ रोज तो घर आजा बेटा बस यही था उसकी फर्याद में और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का करसदार बन चुका था क्या जरूरत है तुम्हें अब बू इतने पैसे की अभी ये सवाल करने लगा था अब घरी का काटा फिर पलट चुका था कल तक मैं किसी का बेटा था आज किसी का बाप बन चुका था और हसरा तो करस्वेटर मैं भी बुनने लगा था कल क्या करेगा मेरा बेटा मैं भी यही सोचने लगा था दुनिया में न उससे कोई आगे था, न कोई अपना था, सब पर आया था, बस वही एक सपना था, तब मुझ में एक जजबात उमरने लगा था, जिस जजबात से मैं हमेशा अंजान था, कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पर, अब मुझे ये समझ आने लगा था, बिलोस म न बना जए, और कलमों से जो न लिखा जाए, वह होता बाप, जो रोते हूए को हसा दे, और खुड को माजूर बना कि तुम्हे खडा कर दे, वह होता है बाप, और ये एक मेसिज पुरी आवाम के लिए, कि एक रोज, एक रोज, एक रोज, तुम्हे हैसास जरूर हूगा, कि मसरूफ तुम थे उमरद राज वो होगा बाप का साया तुम्हारे साथ होगा और जन्मत के तलब गार हो तो सीने से लगा ले ना क्योंके वही कल जन्नत का सरदार होगा सब गिले शिक्वे मिटा के चिपक जाना उसको क्योंके आज तो बाप है पर वो कल तुम्हारे साथ नहोगा वो कल तुम्हारे साथ नहोगा और मैं इस नजम का कोई नाम रख नहीं पाया क्योंकि मैं बाप को एक लवज में बता नहीं पाया थैंक यू